हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको यह पपीता का और लॉकी का जो सीड है यह हाइबिड सीड है इसको मैं आपको लगाना बताऊंगा कि बीच को आपको कैसे लगाना है कि यह सीड काफी कॉसली मिलता मार्केट में इसलिए एक एक बीच बहुत ही इंपोर्टन रहता है इसके लि मिलाने हैं यह संची साइट में आपको बता रहा हूं यह दानेदार यह आपको देख रहा है यह फिर ट्राइजर अनिया आपको बताता है यह पंगी सैद्ड अं यह कॉपार आकुसों अलुयह कउन्टक्ट निसाइड है इसको हम स्वालिक्स करेंगे अ कारवेंड़ाजिम के निच का उपचार करेंगे, जिसको भूलते हैं, उसके बाद यह एपन है, एंटमोव पैथोईनिक नेमेटोड, यह जो स्वाइल में नेमेटोड की प्रावलम यह कीड़े की प्रावलम उसको यह खतम करता है, इसके साथ मैंने यह तीन पॉट लिए हु यह देखें, तीनों की मैंने बराबर quantity ली हुई है, तो कि सीट को मैं पॉड में लगा रहा हूं, यह potty mix मैंने तयार कर लिया था, उसके बाद फिर मैं यह fungicide है, यह copper oxy chloride है, copper fungicide है, यह जो swail में जो disease आती है, उसको control करता है, इसको मैंने, यह देखी, एक spoon है, मैं इसमें मिक्स कर दूँगा, इसमें डालने के बाद, यह जो swail mix है, यह potty mix है, इसको बहुत अच्छी से mix कर लेना है, Fungicides के बाद में यह मैंने fertilizer, इसमें थोड़ा सो डाला हुआ है, fertilizer आप देखिए, यह granule fertilizer है, इसमें macro और micronutrients दोनों है, इसमें यह fertilizer में डाल देता हूँ, इसके बाद यह जो APN है, जो मैंने बताया था, antomo, pathogenic nematode है, यह एक biological control की method है, जिसमें यो nematodes को मारने के लिए इसमें बनाया गया है, यह nematodes और क्यूडे को, इसमें डाल के मिला लेंगा अच्छी से, यह देखिए, अब यह जो papaya है, papaya का seed है, यह hybrid seed है, इसकी packing देखिए कितनी अच्छे से करी हुई है, यह देखिए, अंदर यह डिबी में है, अब इसको निकाल के इसका seed treatment करेंगे, यह seeds को मैंने एक थोटे से pot में यह मैंने डाल दिया है, इसमें हलका पानी होना चाहिए, मौशन होना चाहिए, क्योंकि इसमें हम यह copper fungicide का use कर रहे है, तो य यह जो fungicide अच्छे से चिपक जाए, हमें सूखा यूज नहीं करना है, बस थोड़ी सी ही मात्रा हम इसमें लेंगे, ताकि इतना fungicide लेना है कि seed को coat कर ले, यह चारो तरफ से coating अच्छे से हो जाए, यह देखिए, fungicide को seed के साथ मैं यह seed treatment कर रहा हूँ, इसको अच्छे से करना है, यह जो fungicide के चारो तरफ coating बना ले, जब तक यह coat नहीं करेगा तो आपके fungicide डालने का कोई मतलब नहीं रहेगा, इसको अच्छे से coat करना है, फिर इसको थोड़ी देर के लिए इसको सुखाना है, कम से कम पांच मिट के लिए इसको सुखाना है, जब तक वो seed सू आपके देखे, मैंने यह कितने सारे holes करके रखे हैं इसमें, कम से कम दस होल होंगे इसमें, आट से दस होल करीब हैं, इसमें, इसको बारके इसको अच्छे से टैप करना है, टैप करने के बाद यह जो, हमने यह seed का treatment क्या हुआ था, यह seed treatment को यह, treated seed को यह, सब तरफ डालना है, एक ही जगह पर नहीं डालना नहीं, तो बहुत सारे seed एक ही जगह पर निकल आएंगे, इसको evenly चारो तरफ इसको डालना है, इस तरह से इनको दिखेर दीजिए चारो तरफ, दिखेरने के बाद फिर इसके उपर से भी हम यह, इसके उपर इतना potty mix डालना है, ताकि यह seed अच्छी से cover हो जाए, cover होने के बाद इसको खलका watering कर देंगे, इसी तरह आपका यह जो लौकी का, यह seed है, बिल्कुर सेम प्रप्रेशन ऐसे ही करना है, इसका भी seed treatment करना है, और pot में इसको लगाना है, थैंक यू विवर्स फॉर वाचिंग,